दीन द्यालुपाद्या गोरगपूर विश्विद्याले के पूर्व और वर्तबान छातनेताओं द्वारा शुकुरवार को चास संग भवन पर दीन द्यालुपाद्या विश्विद्याले चास संग के पूर महामंत्री स्वरगी रंग नारायन पांडे की पुन्तिती पर शर धानली दी गई इस दौरान सभा आयजितकर स्वरगी रंग नारान पांडे के जीवन पर प्रकाश डाला गया और उनके पच चिनों पर चलने का संकल्ब को दोराया गया इस समन्ने गुरकपुर ने उससे बात करते वे शाद्धानली सभा के संयोजक छात नेता निखिल चंद उपाध्या है पूर मेर ट्राक्टर सत्या पांडे और महापौर सीता राम जैस्वाल ने कहा तकी राम संत अपाते हैं तकी राम सरफ चंद उपाध्या है कि पत्मी अपने पतियों को पोया करगी रंगनराण पांडे जी पुनिती थी इसी संबंद में हर वर्थ की भात इस बार भी कोविड 19 को देखते हुए संचिपत रूप से मनाया गया है हर वर्थ की बाती इस वर्थ भी सारे कोविड देखते हुए मनाया गया ताकि जो हमारा चाजसंग है और चाजसंग की जो राजनीत है आज के परयाय में चाजसंग राजनीत विलुक्त होती जा रही है अब क्या सरकार की क्या मंसा है कि छासंग राजनीत को खत्म कर रहा है जबकि छासंग पर्थम सीड़ी है और यह हमारे अग्रज रहा है लागातार गोरख पुरविश विद्याले में चुना होते रहा है और स्वरगी रंग नराण पांडे जी के राहों पे चलने की कोशिस कर है अन्यवार भी शुविद्याले के छात्र नेता रहे रंग नराण पांडे जी का आज इस्मिर्टी दिवस है शद्धान जली समारों में यहां के जो छात्र नेता है चात्र के जो राजनीत करते हैं वो हर वस यहां पर पुर्णिती थी मनाते हैं जब मैं महापार नहीं थ करते हैं और यहीं सभी बच्चों को शुब कामनाय देते हैं कि वह एक शुक्ष राजनीत करें जो राश्ट हित में राश्ट को आगे बढ़ाने में अपनी महती भूम का निभाएं यश्किर्टी में इन लोग की ब्रद्यों और यह लोग खोब आगे बढ़ें और जो हमा हारे समाज में गंदगी यूवाओं के को कहा जाता है उस गंदगी को ये दूर करने में सफल्टम मुकाम चाहतु तरह बहुत बहुत द्यॊं और रंग्रायन पांडे जी बिद्यार्थियों के बीच में बिर्द्यार्थियों के बहतरी के लिए गोरकुर में बिद्याले में सिक्षा गोव गुर्णवता प्रदान सिक्षा देने के लिए हमेशा संगर्ष किया है और आज जुआओं के प्रेणा स्रोत है आज भारी संख्या में लोग इन्हें सरधांजली देने के लिए उपस्तित है इसी से ग्यात होता है कि 42 साली बाद भी आज इनकी लोगों में स्त्रधा बनी हुई है आज हमारे नगर निगम के उस्वापती मैं पुर्मेयर सत्या पांडे जी दिनेश्तिर पाठी जी और बहुत सारे लोगों ने इन्हें सरधांजली जी है मैं भी इन्हें अपना सरधास्मन अर्पित करता हूँ